नमस्कार, मैं हूँ दक्षा प्रिया, बेश्वा न्यूस के सुबह सवेरे में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है आज दिन है रवीवार, 14 अगस्त तृतिया तिथी, आईए अब बात करते हैं खबरों की, जुन पर नजरे हैं देश और दुनिया की बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष, डॉक्टर संजय जैस्वाल ने बड़ा बयान देते हुए कहा है कि प्रदेश में बीजेपी और जेडियू का गड़ बंधन पी एफाई और एसडी पी आई पर कारवाई के वज़े से तूटा है संजय जैस्वाल ने सीम नितीश पर बड़ा आरोप लगाते हुए कहा है कि नितीश कुमार के कुछ बड़े अधिकारियों का इन संगठनों से संबंध है कही मामला गर्बर ना हो जाए इसी वज़े से ऐसा कदम उठाया चंडिगर के सेक्टर सोला स्टेडियम में लहराते हुए राश्रद्वज की सबसे बड़ी मानवच्छवी का गिनीज वर्ड रिकॉर्ड बनाया गया है पहले ये रिकॉर्ड यू एई के नाम था जिसे अब तोड़ दिया गया है इस उप्लब्धी को हासल करने के लिए 5,885 लोगों की भीर जमा हुई ये उप्लब्धी चंडिगर विश्विद्याले और NID पाउंडेशन ने हासल की 15 अगस को लेकर खूफिया एजेंसियों ने देश की राजधानी दिल्ली में आतंकी हमले का हाई अलर्ट जारी किया है अलर्ट के बाद दिल्ली पुलिस ने चौकसी बढ़ा दी है दिल्ली पुलिस ने सभी महत्वपून स्थलों प्रतिष्ठानों के अलावा रेलवे स्टेशन और बस अड़्दो पर सुरक्षा बढ़ा दी है विवादित किताब The Satanic Verses के लेखक सलमान रुष्टी पर अमेरिका में हमला करने वाले शक्स को गिरफतार कर लिया गया है हमलावर की पहचान हादी मतार के रूप में हुई है जो न्यू जर्सी का रहने वाला है जानकारी के मताबिक मातर न्यू जर्सी के फेर व्यू स्थित अपने घर से यहां लगभग 650 किलोमीटर ड्राइब करके पहुँचा था भातिय विदेश मंत्री डॉक्टर एस ज्याई शंकर ने कहा है कि भारत चीन सीमा पर हालाद बेहद नाजुक है हमने अपना रुप कायम रखा है कि अगर चीन सीमा वर्टी लाकों में शांती भंग करता है तो इससे हमारे संबंधों पर असर पड़ेगा हमारे संबंध समान्य नहीं है और समान्य हो भी नहीं सकते माराश में लंबे इंतजार के बाद सीम एकनाच शिंदे ने क्याबिनेट का विस्तार तो कर लिया है लेकिन मंत्री पर नहीं मिलने के कारण कई विधायक अपनी नाराजगी भी जता रहे हैं यहीं नहीं विभाग के बटवारे को लेकर एकनाच शिंदे और बीजेपी में खीचतान जारी है सबसे अधीक आलोचना मंत्री परिशद में किसी भी महिला को शामिल न किये जाने को लेकर भी हो रही है RBI ने नोटिफिकेशन जारी करते हुए कहा है कि रिकवरी एजेंट्स की कर्टूतों को कतई बर्दाश्ट नहीं किया जाएगा रेगुलेटर या उनके एजेंट्स कर्ज की वसूली करते समय दराने धमकाने गाली गलोज या हाथापाई नहीं करेंगे नहीं तो सक्त कदम उठाए जाएंगे आईए बात करते हैं आज के सुवचार की गुस्सी के वक्त थोड़ा रुख जाने से और गलती के वक्त थोड़ा जुख जाने से जिंदगी आसान हो जाती है आज के लिए बस इतना ही बने रहें तमाम खबरों के लिए देश्वा न्यूज पर धन्यवाद देश्वा न्यूज पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन दवाना न भूले